नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC सड़सठवीं पीटी परीक्षा रिजल्ट के खिलाफ याचिका खारिज। बीते दिन के पिछले 24 घंटे में Bihar में एक भी नहीं मिले corona के पॉजिटिव केस। Bihar के शिक्षक नियोजन के नियमों में होगा बड़ा बदलाव। Bihar स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों में corona मरीजों के लिए बेड रिजर्व रखने के दिए निर्देश। चेतेश्वर पुजारा शामिल हुए विराट कोहली और सचिन तेंदुलकर के खास क्लब में। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar के नए डीजीपी ने सभी पुलिसकर्मियों को दिया यह टास्क। Bihar के नए डीजीपी आरएस भट्टी ने अपराध पर लगाम लगाने के लिए पुलिसकर्मियों को कई जिम्मेदारी सौंपी है और इसके साथ ही आरएस भट्टी ने पुलिसकर्मियों को एक टास्क भी दिया है जो कि हर सप्ताह में दो दिन पुलिसकर्मियों के द्वारा पूरा किया जाएगा। दरअसल पुलिसकर्मियों की चुस्ती बनी रहे और उनमें फुर्ती बनी रहे, इसके लिए डीजीपी आरएस भट्टी ने टास्क के तहत सभी पुलिसकर्मियों को सप्ताह में दो दिन परेड करने को कहा है। इस परेड में कार्यालय में बैठे पदाधिकारियों के साथ वे सभी पुलिसकर्मी भी शामिल होंगे जो फील्ड में अपना कार्य करते हैं। इस टास्क को पूरा करने के लिए एसपी के द्वारा एक ट्रेनर की भी नियुक्ति की जाएगी। BPSC सड़सठवीं पीटी परीक्षा के रिजल्ट के खिलाफ याचिका खारिज। हाईकोर्ट के जस्टिस मधुरेश प्रसाद ने सड़सठवीं BPSC प्रारंभिक परीक्षा के रिजल्ट को लेकर हर्षित सरन व अन्य की याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए उसे खारिज कर दिया है। दरअसल याचिकाकर्ता की ओर से कोर्ट में पक्ष प्रस्तुत करते हुए वरीय अधिवक्ता वाई वी गिरी ने बताया कि परीक्षा में करीब 10 ऐसे लगभग प्रश्न थे जिनके मॉडल उत्तरों में गलतियां थी, जिस वजह से इस परीक्षा में कई बच्चों का चयन नहीं हो सका। जिसके बाद कोर्ट से कहा गया कि इन गलतियों में सुधार कर रिजल्ट को फिर से संशोधित किया जाए। वहीं कोर्ट ने इन दलीलों को अस्वीकार करते हुए याचिकाओं को खारिज कर दिया। Bihar के शिक्षक नियोजन के नियमों में होगा बड़ा बदलाव। Bihar में सातवें चरण के शिक्षक नियोजन को लेकर नियमों में बड़ा बदलाव किया गया है। किए गए बदलाव के अनुसार इस बार शिक्षकों के रिक्त पदों पर बहाली की प्रक्रिया पंचायती राज संस्थाएं के द्वारा न करके जिला स्तर पर केंद्रीकृत इकाई गठित कर की जाएगी। इसके अलावा यह संस्था शिक्षक पद के लिए अनुशंसित अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र भी बांटेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इन सारे बदलावों को सातवें चरण के शिक्षक नियोजन के लिए तैयार की जा रही नियमावली में प्रस्तावित किया गया है, जिसके बाद इसे अंतिम रूप देने के लिए कैबिनेट के पास भेज दिया जाएगा। लेकिन उससे पहले नियमावली को राज्य सरकार के शीर्ष अफसरों के पास राय के लिए भेजी जाएगी। Bihar स्वास्थ्य विभाग ने अस्पतालों में corona मरीजों के लिए बेड रिजर्व रखने के दिए निर्देश। दुनिया में कई जगहों पर बढ़ते corona संक्रमण को देखते हुए Bihar में स्वास्थ्य विभाग की ओर से सभी अस्पतालों के लिए निर्देश जारी कर दिया गया है। विभाग के प्रधान सचिव प्रत्यय अमृत के द्वारा दिए गए इस निर्देश में सभी मेडिकल कॉलेजों, अस्पतालों को कहा गया है कि वे corona मरीजों के लिए बेड रिजर्व कर दें। इसके साथ उन्होंने कहा है कि अभी के समय जो भी पॉजिटिव सैंपल आ रहे हैं उनका जीनोम सीक्वेंसिंग आईजीआईएमएस में कराना सुनिश्चित किया जाए। इसके साथ उन्होंने कहा कि corona से डरने के बजाय इस स्थिति को देखते हुए उसके लिए तैयार रहने की आवश्यकता है।
Bihar में उद्योगों को लेकर सामने आया Vijay kumar चौधरी का बयान। बीते दिन मुख्य सचिवालय के सभागार में उद्योग तथा सूचना के प्रावैधिकी प्रक्षेत्र की पूर्व बजट बैठक वित्त मंत्री Vijay kumar चौधरी की अध्यक्षता में आयोजित की गई, जिसमें Bihar में उद्योगों को बढ़ावा देने को लेकर Vijay kumar चौधरी ने कहा कि सरकार Bihar में हर हाल में उद्योगों को बढ़ावा देना चाहती है। हालांकि Bihar की अपनी कुछ भौगोलिक और ऐतिहासिक सीमाएं हैं, लेकिन फिर भी सरकार उद्योग को बढ़ावा देने के लिए कृत संकल्पित है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि वित्त मंत्री Vijay kumar चौधरी की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में विभिन्न उद्योगों, उद्यमियों, महिला उद्यमियों समेत कई मुद्दों पर चर्चा की गई। कोहरे व धुंध ने लगाई ट्रेनों के रफ्तार पर ब्रेक, ऐसे चेक करें अपने ट्रेन का स्टेटस। ठंड का प्रकोप शुरू हो गया है और ऐसे में बीते दिन गुरुवार को मौसम और परिचालन संबंधी दिक्कतों को देखते हुए रेलवे के द्वारा कई ट्रेनों के परिचालन को रद्द कर दिया गया है, तो वहीं कई ट्रेनों को नियंत्रित कर चलाने को कहा गया है, जिससे ट्रेन सही समय पर स्टेशन पर नहीं पहुंच पा रही है, जिस वजह से यात्रियों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। ऐसे में अगर आप भी कहीं सफर करने वाले हैं और अपने ट्रेन का स्टेटस को लेकर जानकारी हासिल करना चाहते हैं तो इसके लिए W W dot I R C T C H E L P dot in पर जाकर वहां टेक्स्ट बॉक्स में ट्रेन का नंबर दर्ज कर अपनी तारीख का चयन कर अपनी ट्रेन के स्टेटस का पता लगा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप एसएमएस के जरिए ट्रेन के स्टेटस का पता लगाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एसएमएस में अक्षर का एडी लिखकर एक सौ उनचालीस पर भेजना होगा। Bihar के सभी राजकीय संस्कृत विद्यालय बंद होने के कगार पर। Bihar में कुल 16 राजकीय संस्कृत विद्यालय थे, जिसकी स्थापना प्रथम मुख्यमंत्री श्री कृष्ण सिंह के द्वारा की गई थी। हालांकि Bihar और झारखंड के विभाजन होने के बाद वर्तमान में Bihar में 11 स्कूल शेष बचे हैं, लेकिन अब ये राजकीय संस्कृत विद्यालय भी बंद होने के कगार पर आ गए हैं। दरअसल इन विद्यालयों में पिछले 8 सालों से एडमिशन काफी कम हुआ है, तो वहीं कई विद्यालय ऐसे हैं जहाँ पिछले 8 सालों से एक भी एडमिशन नहीं लिया गया है, जिसके वजह से इन स्कूलों में न तो शिक्षक है और न ही प्राचार्य। ऐसी स्थिति में ये स्कूलें अब बंद होने के कगार पर आ गए हैं। Patna से दो साइबर ठग गिरफ्तार। एक तरफ जहां साइबर ठग अपने नए नए तरीके से ठगी को अंजाम दे रहे हैं, तो वहीं दूसरी ओर पुलिस अधिकारी भी इन्हें लेकर और सतर्क हो गए हैं। बता दें कि Patna की पत्रकार नगर थाना की पुलिस ने दो साइबर अपराधियों पर कार्रवाई कर उसे गिरफ्तार कर लिया है। ये साइबर अपराधी महाराष्ट्र से शिवसेना के लोकसभा सांसद श्रीरंग अप्पा बर्ने के नाम पर फर्जी रबर स्टाम्प बनाकर फर्जी तरीके से इस्तेमाल करते थे। पुलिस के द्वारा जिन साइबर अपराधियों की गिरफ्तारी की गई है उनमें से भोजपुर जिले के चौड़ी थाना निवासी 22 साल का अंजिस कुमार और दूसरा शेखपुरा जिले के शेखपुरा सराय थाना के तहत मोहब्बतपुर के रहने वाले 20 साल का सूर्य प्रताप कुमार है। बीते दिन के पिछले 24 घंटे में Bihar में एक भी नहीं मिले corona के पॉजिटिव केस। corona को लेकर Bihar अलर्ट मोड में आ गया है। वहीं बीते दिन 22 दिसंबर को स्वास्थ्य विभाग की ओर से कोविड 19 से जुड़ा अपडेट दिया गया, जिसमें यह पाया गया है कि 21 दिसंबर को Bihar में कुल छियालीस लोगों को corona जांच किया गया, लेकिन इन छियालीस हजार पाँच सौ दस लोगों में से एक भी लोग पॉजिटिव नहीं पाए गए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अब तक राज्य में कुल आठ लाख इक्यावन हजार तीन सौ पैंसठ लोग पॉजिटिव हो चुके हैं, जिनमें से आठ लाख उनचालीस हजार उनसठ लोग वैसे हैं जो पूरी तरह से स्वस्थ हो चुके हैं। वहीं वर्तमान में एक्टिव corona मरीजों की संख्या तीन है। एक्शन मोड में Bihar के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव ने जब से Bihar के उप मुख्यमंत्री का पद संभाला है तब से वह अपने एक्शन मोड में दिखाई दे रहे हैं। बता दें कि दो दिन पहले रात में Patna के रैन बसेरा में मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव गए थे, जहां उन्होंने लोगों से मुलाकात की थी और जायजा लिया था। इसी कड़ी में एक बार फिर वे बीते दिन शुक्रवार की रात को रैन बसेरा पहुंच गए और वहां की व्यवस्था देखी। इस बात की जानकारी तेजस्वी यादव के द्वारा ट्वीट कर दी गई है। उन्होंने ट्वीट शेयर करते हुए लिखा, कल रात्रि आश्रय स्थल का निरीक्षण कर सुविधाओं का जायजा लिया और साथ ही उन्होंने अपने इस पोस्ट में निरीक्षण करने के दौरान कुछ फोटो भी डाली। मंत्री विजेंद्र यादव ने बताया नीतीश कुमार के एनडीए छोड़ने की वजह। ऊर्जा मंत्री विजेंद्र यादव ने नीतीश कुमार के एनडीए छोड़ने को लेकर एक बड़ा खुलासा किया है। उन्होंने बताया कि किन दो लोगों की वजह से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने एनडीए को छोड़ा था। बीते दिन गुरुवार को जेडीयू कार्यालय में कार्यक्रम के बाद उन्होंने इस बात का खुलासा करते हुए कहा कि नीतीश कुमार ने एनडीए Bihar बीजेपी के अध्यक्ष संजय जायसवाल और नेता प्रतिपक्ष विजय सिन्हा के चलते छोड़ा था। वहीं इससे पहले नीतीश कुमार ने कहा था कि उन्होंने एनडीए विजेंद्र प्रसाद यादव और लल्लन सिंह की सलाह पर छोड़ा था। Abdul Bari Siddiqui को उनके बेटे ने दिया जवाब। राजद के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष व वरिष्ठ नेता Abdul Bari Siddiqui को उनके बेटे ने ही उनके दिए गए बयान को लेकर जवाब दिया है। दरअसल कुछ दिनों पहले उर्दू दैनिक की ओर से स्थानीय होटल में विधान परिषद के सभापति देवेश चंद्र ठाकुर के सम्मान में एक कार्यक्रम आयोजित की गई थी, जिसमें Abdul Bari Siddiqui ने विदेश में रहकर पढ़ाई कर रहे अपने बेटे को कहा था कि विदेश में वापस न आकर विदेश में ही रहे और वहीं की नागरिकता प्राप्त कर ले। जिसके बाद उनके बेटे ने उन्हें जवाब देते हुए कहा कि हम बालिग हैं, कहाँ रहेंगे, कहाँ नौकरी करेंगे, इसके बारे में सलाह देने का अधिकार आपको नहीं है। क्रिकेटर Ishan kishan से मिले Chirag Paswan. हाल ही में क्रिकेटर Ishan kishan के शानदार प्रदर्शन को लेकर लोजपा प्रमुख Chirag Paswan ने उनके घर उनसे मुलाकात की और उन्हें क्रिकेट के क्षेत्र में निरंतर बेहतर करने की शुभकामनाएं दी। दरअसल 10 दिसंबर को बांग्लादेश के खिलाफ खेले जा रहे तीसरे वनडे में Ishan kishan 210 रन की विस्फोटक पारी खेलते हुए दोहरा शतक जड़े थे, जिसके बाद Bihar के कई मानसी लोगों के द्वारा उन्हें बधाई दी गई। उसी के क्रम में Chirag Paswan ने भी उनसे मुलाकात की और उन्हें बधाई दी। बता दें कि दोनों के बीच हुई इस मुलाकात को शिष्टाचार भेंट के रूप में माना जा रहा है। चेतेश्वर पुजारा शामिल हुए विराट कोहली और सचिन तेंदुलकर के खास क्लब में। बांग्लादेश के खिलाफ खेले जा रहे दूसरे टेस्ट मैच में चेतेश्वर पुजारा ने अपने नाम एक बड़ा मुकाम हासिल कर लिया है। बता दें कि उन्होंने क्रिकेट के सबसे लंबे फॉर्मेट में सात हजार रनों का आंकड़ा पार किया है, जिसके बाद पुजारा ऐसा करने वाले भारत के आठवें तो दुनिया के पचपनवें खिलाड़ी बन गए हैं। बताते चले कि पुजारा ने टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में सर डॉन ब्रैडमैन के द्वारा बावन टेस्ट मैचों में बनाए गए छह नौ सौ छियानवे रन को पछाड़ दिया है। वहीं इस क्षेत्र में भारत की ओर से सबसे पहले नंबर पर सचिन तेंदुलकर अपने 15,921 रनों के साथ नंबर वन पर है। अब इस सूची में चेतेश्वर पुजारा का भी नाम शामिल हो गया है और वे इस सूची में पूर्व कप्तान सौरव गांगुली के बाद आठवें नंबर पर आते हैं। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी शुक्रवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए, जिसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव छह पांच रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव छह दो रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव दो पांच रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है अनवर करीम खान, रंजीत मिश्रा, नुन्नू गोलू कुमार, राम कुमार साहू, मृत्युंजय कुमार, रविशंकर, लाल बाबू, उमेश ऋषिदेव, नीरज कुमार यादव, राजीव कुमार, मोहम्मद सकीर हुसैन, कविता कुमारी, मुटु रंगीला, भान प्रकाश मौर्य, बाबूलाल मरांडी। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप लोगों ने अभी तक बूस्टर डोज लिया है या नहीं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।